Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस बहुत ही ब्यूटीफुल से ऑर्नामेंटल प्लांट के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये Sweet Potato Vine है। हिंदी में इसको शकरकंदी की बेल भी बोलते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स ये शकरकंदी की ही बेल होती है। तो फ्रेंड्स, ये तीन चार कलर में आती है, लेकिन इसका जो मेन कलर है वो एक ये नियॉन या फिर डार्क पैरेट ग्रीन भी इसको आप बोल सकते हैं, जो आप देख रहे हैं। एक तो ये कलर और एक और इसमें डार्क पर्पल कलर आता है। तो फ्रेंड्स, जो मेन इसके कलर ज़्यादा चलते हैं, दो कलर ही चलते हैं। और एक दो वैरायटी और मैंने देखी है इस, जैसे कि मनी प्लांट में एक मार्बल पोथोस वैरायटी आती है, तो उस तरह से कुछ एक इसकी वैरायटी मैंने देखी है वेरीगेटेड सी, लेकिन देखने में वो इतनी ब्यूटीफुल सी नहीं लगती। और देखिए एक कलर इसका ये जो डार्क पर्पल कलर, ये भी बहुत ही ब्यूटीफुल सा लगता है। इसकी लीव्स का टेक्सचर थोड़ा सा नियॉन वाली से अलग होता है। ये जैसे कि पान का प्लांट होता है उस तरह से इसकी कुछ लीव्स होती हैं, लेकिन देखने में दोनों ही बहुत ही ब्यूटीफुल से लगते हैं। इनको आप दोनों को एक साथ मिक्स एंड मैच करके लगा दो, या फिर अपने किसी और प्लांट के साथ इनको, जैसे कोलियस हो गए, कोलियस के साथ पर्पल कोलियस हैं तो आपने ग्रीन वाली वाइन लगा दी, जैसे कि ये मैंने लगा रखी है। और आप देखेंगे ना फ्रेंड्स, ये पता नहीं वीडियो में तो कैसी लग रही है, लेकिन आप अगर रियल में इनको देखोगे बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं। और जैसे मैंने पर्पल वाली के साथ कुछ अपने सिंगोनियम लगा रखे हैं, तो मिक्स एंड मैच करके इस तरह से आप इनको लगा सकते हो। और कितने भी छोटे से छोटे और बड़े से बड़े कंटेनर में इसको लगा सकते हो। और फ्रेंड्स, ये उस हैंगिंग बास्केट में आप लगा लो, बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है हैंगिंग बास्केट में। एक मैंने अभी ये पंद्रह से बीस दिन हुए हैं इसको लगाए हुए, अपनी बास्केट में मैंने एक कटिंग लगाई थी, दो कटिंग लगाई थी। एक ये पर्पल वाली तो मैंने अभी लगाई है इसकी, ये भी चल पड़ी है हालांकि, लेकिन ये देखिए नीचे को जब ये लटकती है ना वाइन, बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। मैंने ये जगह जगह लगा रखी है अपनी मिक्स एंड मैच करके, पर्पल ग्रीन। और फ्रेंड्स, समर में फ्लावरिंग की थोड़ी सी कमी हो जाती है ना, आप अगर इन प्लांट को अपने गार्डन में लगा लोगे तो आपको फ्लावरिंग की कमी नहीं महसूस होने देगी। और फ्रेंड्स, आप अगर चाहते हैं कि आप अपने गार्डन को बहुत ही ब्यूटीफुल सा एक लुक दें, तो इन दो वाइन को आप ज़रूर लगाइए अपने गार्डन में। और फ्रेंड्स, इसको इंडोर आउटडोर कहीं भी आप लगा सकते हैं, लेकिन हाँ, अगर आपको इसकी ब्यूटी चाहिए, आप देख रहे हैं ना ये डार्क पर्पल कलर, अगर इसको हम शेडी एरिया में रखते हैं तो इसकी जो लीव्स का जो कलर है थोड़ा सा ग्रीनिश सा मतलब लाइट पर्पल सा हो जाता है। लेकिन जो इसको मतलब धूप में हम इसको रखते हैं, बाहर अगर रखते हैं तो इसकी लीव्स का जो कलर है वो निखर के आता है, बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। ऐसे ही ग्रीन वाली का है, अगर आप उसको इंडोर रख दोगे, चाहे इंडोर में भी ये ग्रो करती रहती हैं, बहुत ही हार्डी प्लांट है, लेकिन जो ब्यूटी इनकी है वो आपको आउटडोर में ही निकल के आएगी। इसको डायरेक्ट सनलाइट में रखिए या आधे दिन की भी धूप आती है आपके यहाँ या दो तीन घंटे की धूप मिलती है तो बहुत ही ब्यूटीफुल से इसके कलर आएँगे, बहुत ब्यूटीफुल लगेगी। तो फ्रेंड्स इसको लगाना कैसे है? सिंपल इसकी आपको तीन से चार इंच की कटिंग भी आपको अगर कहीं से मिल जाती है तो आप उसको ले आइए और डायरेक्ट मिट्टी में आप उसको लगा दीजिए। लगाना कैसे है फ्रेंड्स? आप किसी भी तरह की मिट्टी में, आपके गार्डन की मिट्टी हो या रिवर सैंड हो या कंपोस्ट मिली हुई हो या नहीं मिली हुई हो, किसी भी तरह की मिट्टी में ये बड़ी ही आसानी से ग्रो कर जाती है। बस ध्यान रखें, जब आप इसकी कटिंग लगाएँगे तो कटिंग को आप तीन चार दिन के लिए कहीं शेडी एरिया में रख दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स ये समर सीजन चल रहा है, टेम्परेचर काफ़ी है, तो तीन से चार दिन में आप देखेंगे इसकी जो रूटिंग है उसमें शुरू हो जाती है। उसकी मैं पहचान बता देती हूँ आपको। तीन चार दिन तक आपकी जो कटिंग लगाओगे, कटिंग लगाने के बाद जो लीव्स हैं वो झुकी झुकी सी नज़र आएंगी, तो आप ये नहीं सोचना कि ये चलेगी नहीं। चौथे या पाँचवें दिन जैसे ही आप अपनी कटिंग को देखोगे उसकी लीव्स खड़ी हो जाएंगी, यानी कि स्टेबल जब हो जाएंगी तो समझ लेना कि आपकी कटिंग चल चुकी है। तो उसके बाद आप अपनी कटिंग को थोड़ा सा बाहर निकाल सकते हैं। और कटिंग कैसी लेनी है फ्रेंड, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि कटिंग लगाने में, कटिंग में तीन चार नोड एरिया होने चाहिए, लेकिन इसमें एक भी अगर नोड है आपकी कटिंग में तब भी वो वहीं से ग्रोथ अपनी पकड़ लेती है, बड़ी ही आसानी से ग्रो कर जाती है। तो सिंपल बस इसको लेना है, ऊपर की तीन चार लीव्स टिप की छोड़ देनी है, नीचे की एक दो लीफ जो होंगी वो हटा देनी है। सिंपल ऐसी ही मिट्टी में इसको लगा देना है, कोई रूटिंग हार्मोन नहीं लगाना, कोई एलोवेरा जेल नहीं लगाना, बड़ी ही आसानी से ये ऐसे ही ग्रो कर जाएगी। और फ्रेंड्स आपको अगर इसकी कहीं से कटिंग नहीं मिलती तो इस टाइम इसका सीज़न चल रहा है, आपको नर्सरी में भी अगर आप लाना चाहते हो तो बड़ी ही आसानी से ये मिल जाएगी। और फ्रेंड्स जब आपको अगर इसकी कोई कटिंग मिल जाती है या नर्सरी से भी आप इसका प्लांट लेकर आते हैं, तो अगर आपको इसकी अच्छी ग्रोथ चाहिए, यानी कि आपको चाहिए कि ये एकदम से बुशी हो जाए, हमारे गार्डन में बहुत फैल जाए, तो आप इसको फिर कोई बड़े कंटेनर में लगाइए। हालांकि चल तो ये किसी भी उसमें जाएगी कंटेनर में, छोटे में बड़े में, लेकिन आप अच्छी इसकी ग्रोथ चाहते हैं तो फिर एक बड़े से कंटेनर में लगा दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मेरी वीडियो? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए, साथ ही में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर।